Hello friends, welcome to my channel. मेरे चैनल पर आप सबका स्वागत है। आज हम जानेंगे कि हमारे शरीर में पानी की कमी से क्या हो सकता। पानी की कमी से हमारी मौत भी हो सकती है, इसीलिए हमें अपने शरीर में पानी की कमी कभी भी नहीं होनी चाहिए, होने देनी चाहिए। आइए हम जानते हैं कि इसके क्या-क्या संकेत हैं जिससे हम जान सकते हैं कि हमारे शरीर में पानी की कमी हो चुकी है। पहली बीमारी है मोटापा। जी दोस्तों, मोटापा एक ऐसी बीमारी है जो इससे हर कोई परेशान है, तो हमें हमेशा पानी पीते रहना चाहिए, नहीं तो मोटापा इससे बहुत जल्दी ही होता है। और दूसरी समस्या है हमारे ओठ। पानी की कमी होने से हमारे ओठ भी सूखने लगते हैं, ओठों में रूखापन आ जाता है। संकेत है मुंह से बदबू आना। हमा-, हमारे शरीर में जब पानी की कमी होने लगती है तो हमारे मुंह से बदबू भी आना शुरू हो जाता है। और चौथी बीमारी है पेट में कब्ज। अगर हम खाना खाने के 45 मिनट के बाद पानी नहीं पीते हैं तो हमारे पेट में कब्ज बनने की भी शिकायत हो जाती है। इसलिए हमें खाना खाने के कम से कम 45 से 50 मिनट बाद पानी पी लेना चाहिए। और पानी ना पीने से हमारे चेहरे में भी रूखापन आ सकता है, चेहरा खींचा खींचा लगता है, इसीलिए हमें पानी पीते रहना चाहिए। दोस्तों, हमें अपने शरीर को फिट रखने के लिए पानी 1 से 2 लीटर एक दिन में पीनी चाहिए। और अगर हम ऐसा सोचने लगे कि खाना खाने, खाना खाने से हमारी, हमको वीकनेस भी नहीं होगी, तो ये बहुत बड़ी गलतफहमी है। खाना खाने के साथ-साथ हमें पानी भी पीते रहना चाहिए। एक 24 घंटे में कम से कम 2 लीटर पानी हमारे शरीर में ज़रूर होनी चाहिए, इसीलिए हमें पानी पीते रहना चाहिए, नहीं तो हमें वीकनेस की भी शिकायत हो सकती है। आशा करती हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी, तो please share and subscribe my YouTube channel Divsha Creation. यहाँ पे आपको हर तरह की जानकारी मिलेगी।